नमस्कार बहुत स्वागत है आपका विंधिया टाइम्स में हाजिर वैद दो पहर तक की दो बड़ी खबरों के साथ बात कर लेते हैं पहली खबर की जहां मद्धी प्रिदेश के खंडवा के रजूर गाओं में इस्थित कन्या सिक्षा परिसर के शात्रावास में पढ़ने वाली दस लड़कियों की अचानक तब्यत खराब होने से हड़कम मच गया सभी लड़कियों को तुरंत जिला स्पताल ले जाया गया घटना रात करीब 9 बजे की है जब एक लड़की अचानक चिलाने लगी जिससे अन्य लड़कियां भी डर गई डॉक्टरों के मुताबि लड़कियों में घबराहट के लक्षण दिख रहे हैं और फिलहाल सभी की हालत इस्थिर है इस घटना के बाद प्रिशासन के अधिकारी भी अस्पताल पहुंच गया है दरसल घटना रात करीब 9 बजे की है जब एक लड़की अचानक चीखने लगी जिससे बाकी लड़कि का कोई मामला नहीं है क्योंकि ऐसे लक्षण नहीं मिले हैं एक लड़की की तप्यद ज्यादा खराब होने के कारण उसका स्वास्त परिक्षण किया जा रहा है डॉक्टरों ने बताया कि सभी की हालत सामान है और उन्हें घबराहट के कारण भरती कराए गया है फोड पॉ हरती कराए गया है एक लड़की को छोड़कर बाकि सभी लड़कियों की हालत सामान है बात करते हैं अगली खबर की जहां मद्यप्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री और भारत सरकार के केंद्री कृष्ण मंत्रे शिवरास सिंग चौहान अपने लोग सभाश्षेत्र के द दाम अभी और बढ़ेंगे क्योंकि सस्ता तेल आ गया है अभी हमने इंपोर्ट ड्यूटी लगा दी है तो इससे तेल के दाम और बढ़ेंगे इसके लिए हमें तयार रहना चाहिए शिवरास सिंग किसानों को संबोधित करते हुए अचानक स्टेज पर लड़करा गये इस किसानों को संबोधन के दौरान शिवरास सिंग ने घोशना करते हुए कहा कि आने वाले प्रधान मंत्री आवास सर्वे में किसान भाईयों को भी इसका लाफ मिलेगा इसके लिए मैंने अपने प्रयास पर कई छोड़ दिलवाई और मैं दिल्ली में ऐसे ही नहीं बैठा काम कर रहा हूं शिवरास सिंग को सुनने के लिए बड़ी संख्या में भाजपा कारेकरता सहित किसान उपस्थित रहें बहुत बहुत धन्यवाद